तुम्हारी बोलती बंद हो जाएगी। और मैं जब बोलता हूँ ना, बहुत कड़वा बोलता हूँ।
एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि क्या क्या होना चाहिए तब ये ऑटो ऑन ऑफ फीचर सही तरीके से काम करेगा। जेन्युइन प्रॉब्लम है जो मैं बता देता हूँ भाई, जो मेरे को फील हो रही है।
तब ये कहाँ तक सही है मेरे को बताओ
भाई। बहुत गंदी है tata punch, समझ।
अब मैं फिर मेरे मुंह से कड़वाहट निकलेगी। बोलते हो कि टाटा ने ये खड्डा जो है ना वो बहुत ख़राब दिया है, ये आगे से बहुत घटिया दिखता है। अरे बेवकूफ़ हो तुमको। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Abhi's Vlogg के एक और नए वीडियो में। भाई आज हम लोग फिर से बात करने वाले हैं कुछ ख़राब कमेंट्स के बारे में। थोड़ा सा कड़वा बोलूँगा पर बोलूँगा भाई सच। मैं बताता हूँ आपको क्यों। इसका कारण है भाई, देखिए आप जब कमेंट्स करते हो ना वीडियोस पर, ध्यान से सुनना इस बात को और वीडियो को स्किप मत करना। ये आपके लिए ही है वीडियो। जो लोग कमेंट्स करते हैं लगातार, जो लोग अच्छे कमेंट्स करते हैं, बात सच में उनको क्यूरीज करनी होती है ना गाड़ी के बारे में, वो सिर्फ गाड़ी के बारे में ही सवाल पूछते हैं, उनको बाकी चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है कि तो उन उन व्यूवर्स के बारे में मेरा कोई भी ये वीडियो नहीं है। मेरा वीडियो उन लोगों के लिए है ये जो लोग बार बार एक ही कमेंट हर वीडियो पर जाकर करते हैं भाई। और जब मैं उनकी आईडी खोल के देखता हूँ ना तो भाई उनका खुद का कार्स का चैनल है। तब ये कहाँ तक सही है मेरे को बताओ। जब आप खुद एक कार के बारे में वीडियो बना रहे हो, आप खुद मतलब अपना चैनल चला रहे हो और मेरे सब्सक्राइबर को खाने के लिए आप मेरे वीडियोस पर आते हो और कमेंट्स करते हो कि भाई ये गाड़ी जो है ये ऐसी है। और विशेषकर मैंने देखा है कि हर वीडियो पर जाकर उन्होंने कमेंट्स किए हैं एक दो लोगों ने, हालांकि मैंने वो अब रिमूव कर दिए कमेंट्स। वो क्या कर रहे हैं कि जैसे ही मैं मतलब कोई वीडियो अपलोड करता हूँ ना, तो जैसे ही कोई व्यक्ति कमेंट करके बोलता है कि भाई हाँ ये गाड़ी अच्छी है या इस गाड़ी में ये खासियत है, मेरे पास भी ये tata punch है या वो टियागो है या टाटा की नेक्सॉन है या मारुति एट हंड्रेड है या अल्टो है या कोई भी है, वो ये बोलते हैं, तो वो जाकर भाई वो व्यक्ति उस कमेंट के अंदर जाके बोलता है कि ये जो गाड़ी है ख़राब है, ये वो जो गाड़ी है अंडर पावर है। और ये एक कमेंट एक कमेंट पर नहीं, जितने भी कमेंट्स आए हुए हैं ना अलग अलग वीडियो पे, कम से कम पाँच से छः वीडियोस पर जाकर भाई वो लोग कमेंट करते हैं। तो भाई कहाँ तक सही है ये चीज़? मतलब तुम लोगों को यही करना है क्या? मतलब तुम्हें दूसरी आईडी कोई मिलती नहीं है? मतलब मैं कुछ नहीं बोलता, मैं तुम्हें हाइड नहीं करता, कमेंट्स की पूरी छूट दे के रखी है तुम लोगों को। इसका मतलब ये होगा कि तुम कहीं भी जाके कुछ भी कमेंट कर लोगे। भाई करो ना, तुम्हारी क्योरी है वो पूछो। मैंने ये वीडियो किस लिए बनाता हूँ? ताकि तुम लोगों की कोई क्योरीज है वो इस गाड़ी के बारे में या किसी भी गाड़ी के बारे में वो सॉल्व कर सकूँ। और तुम लोग जाकर उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हो। और मेरे जो सब्सक्राइबर है, जो जेन्युइन सब्सक्राइबर है, जो वास्तव में क्योरी करना चाहते हैं किसी गाड़ी के बारे में, उनको जाकर तुम लोग ये बोलते हो कि भाई ये गाड़ी ख़राब है या वो गाड़ी ख़राब है। अब तुम्हारा
मैं सच में कभी ना कभी ऐसा मैं पोल खोलूंगा इस वीडियो के अंदर, कभी भी किसी वीडियो के अंदर बना के ना तुम्हारी बोलती बंद हो जाएगी। और मैं जब बोलता हूँ ना बहुत कड़वा बोलता हूँ, अगर यकीन नहीं हो ना तो मेरा जो पहला वीडियो वायरल हुआ था उसको जाकर देख लेना एक बार, तुम्हारी जो गलत फहमी है ना वो पूरी तरीके से दूर हो जाएगी। अगर कमेंट करना है, अगर आपको गाड़ी के बारे में कोई क्वेरी है तो कमेंट करिए। मेरे बारे में कुछ पर्सनल चीज़ें हैं वो मेरे व्लॉग पे चैनल पे जाके पूछिए या मुझसे पूछिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप कमेंट करिए। पर हर वीडियो पर जाकर ये बोलना कि भाई ये तो गाड़ी अच्छी नहीं है, ये गाड़ी अंडर पावर है, ये ये है, वो भी मेरे उन जो आ, मेरे को बोलते हो ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, खाली ये कमेंट कर दिया चलो मान लिया मैंने, जैसे उन्होंने बोला था भाई साहब ने कि भाई कार अंडर पावर है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे, बोल दिया एक बार कोई फ़र्क नहीं पड़ता। परंतु जितने भी वीडियोज़ हैं उन सब पे जाके एक ही बात लिखना, और विशेषकर वहाँ पर जहाँ पर मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उन्होंने कमेंट्स दे के रखे उनके नीचे जाके एक ही बात बोलना, ये चीज़ गलत है। आज के बाद करना मत, अगर किया तो मुझे तो कोई भी फ़र्क पड़ता है नहीं भाई, उसी वक्त हाथों हाथ मैं रिमूव कर दूंगा, हाइड कर दूंगा वहाँ से आपको चैनल से, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है मेरे को। ठीक, कमेंट करने से पहले दस बार सोचें कि मैं क्या कमेंट कर रहा हूँ क्या नहीं कर रहा हूँ, उसके बाद ही कमेंट करें। और आपकी कोई क्वेरीज है ना भाई, सच में आप कमेंट करिए, कोई दिक्कत नहीं है, मैं उस क्वेरी का सच में जवाब दूंगा। और सब लोगों को दिया है, लगभग ऐसा कोई भी कमेंट मेरे आपको चैनल पे नहीं मिलेगा जिसका मैंने रिप्लाई नहीं किया हो, सबका रिप्लाई किया है। तो आपका भी रिप्लाई करूंगा, हंड्रेड परसेंट करूंगा। आप कमेंट करने में कोई झिझक नहीं करें। अब बात करते हैं भाई कुछ और बातों के बारे में जो वास्तव में गलत है, जिनको पता ही नहीं है भाई, मैं उनके आईडी खोल के देखता हूँ वो फालतू की बुराई कर रहे हैं यार। अब मैं आपको बताता हूँ एक चीज़, ये भाई ये जो जगह है ना, ये किस लिए दे के रखी है उन बेवकूफ़ों को पता ही नहीं है ये चीज़। अब मैं फिर मेरे मुंह से कड़वाहट निकलेगी। ये चीज़ भाई एरोडायनामिक स्पेस है, जब गाड़ी चलती है ना, जब रोड प्रेजेंस होती है गाड़ी की और जब गाड़ी सड़क पे चलती है, तो ये जो चीज़ है, ये जो दोनों तरफ जो खड्डा दे के रखा है, ये भाई आगे वाली हवा को चीरने के काम आता है, जिससे कि इसका बहुत भारी वजन है इस गाड़ी का। और इस भारी वजन के साथ में जब ये हवा को चीरते हुए चलती है तो इन खड्डों की मदद से चीरती है ये, ताकि इस गाड़ी का एवरेज अच्छा निकलता है, ताकि भारी गाड़ी होने के बावजूद भी इंजन पर लोड नहीं पड़ता है। और तुम लोग ये बताकर बोलते हो कि टाटा ने ये खड्डा जो है ना वो बहुत ख़राब दिया है, ये आगे से बहुत घटिया दिखता है। अरे बेवकूफ़ हो, तुमको पता ही नहीं है, तुम्हें अब तुम मेरे मुंह से सुनोगे फिर तुम्हें बिल्कुल भी पता नहीं है कि भाई ये क्या चीज़ है। तो जिस चीज़ के बारे में तुम्हें पता ही नहीं, तुम कैसे कमेंट करके बोल सकते हो भाई ये चीज़ सही नहीं है और ये चीज़ ख़राब है इस गाड़ी में। ये फीचर है भाई इस गाड़ी का, ठीक है ना। इसका जो एरोडायनेमिक पूरा जो स्ट्रक्चर है ना उसके अंदर शामिल है ये चीज़ जो ये खड्डा दे के रखा है। तुम लोगों को पता ही नहीं है भाई, तुम बिना फालतू की ये जो बातें करना है ना वो बंद कर दो। उसके अलावा लोग बोलते हैं कि भाई ये जो ट्राई एरो डिज़ाइन दे के रखा है ना आगे हॉर्न के आगे, ये ख़राब लगता है। ठीक है, ख़राब लगता होगा, किसी को ख़राब लगता है, किसी को सही लगता है, फिर हॉर्न कहाँ देते भाई मेरे को बताओ।
तो हर चीज़ ना सलीके से रखी जाती है। मैं सिर्फ इस गाड़ी की बात नहीं कर रहा हूँ, भले ही किसी भी कंपनी की गाड़ी हो, वो लोग जब अपनी गाड़ी में कोई चीज़ देते हैं, कोई स्पेस देते हैं ना, तो उसका कुछ कारण होता है। बेफालतू ऐसे ही नहीं चिपका देते हैं किसी गाड़ी में। तो भाई इस प्रकार के कमेंट करने से पहले दस बार सोचा करो। एक भाई क्वेरी आई थी, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। ऑटो ऑन ऑफ फीचर जो यहाँ पर देके रखे आता है ना, उसके बारे में। अब ऑटो ऑन ऑफ फीचर लोग कहते हैं कि भाई ये हमारे कई बार वर्क नहीं करता है। तो भाई मैं आपको बता देता हूँ कि सच में कई बार मेरे भी वर्क नहीं करता है, ये फैक्ट बात है। परंतु एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या होना चाहिए तब ये ऑटो ऑन ऑफ फीचर सही तरीके से काम करेगा। आप ध्यान से सुनना। एक तो जब भी आप गाड़ी को खड़ी करते हो ना, जैसे मान लो अब गाड़ी स्टार्ट है और मैंने इसको क्लच में डाल के न्यूट्रल में ले लिया। अब न्यूट्रल में लेने के बाद अब आप उसको क्लच को रिलीज़ कर दें, उसके बाद आराम से बैठ जाए। और होना क्या चाहिए, तीन चीज़ें होनी चाहिए। एक तो आपके सारे डोर्स जो है ना वो लॉक होने चाहिए, तभी ऑटो ऑन ऑफ फीचर काम करेगा और ये गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी ट्रैफिक के अंदर। दूसरा, हैंड ब्रेक आपका लगा हुआ होना चाहिए, ठीक है। तीसरा, अगर इस सीट पर और इस सीट पर दोनों ही सीट्स पर अगर पैसेंजर बैठे हैं तो दोनों ही सीट बेल्ट भाई लगी हुई होनी चाहिए। ये तीन चीज़ें जब तक नहीं होंगी ना, तब तक भाई आपका ऑटो ऑन ऑफ फीचर सही तरीके से काम नहीं करेगा। मैं पहले एक इस पर वीडियो बना चुका हूँ डिटेल के अंदर, अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, जाकर देख लेना अच्छे तरीके से। ये गलतफहमी कब पैदा होती है कि इनमें से एक भी चीज़ अगर नहीं की हुई है ना, तो आपका ऑटो ये ऑफ होगा ही नहीं, ठीक है ना। चाहे आप इसको स्टार्ट करके रखो, चाहे कुछ भी करो, अगर ये तीन चीज़ें नहीं है, एक तो आपके खुद के सीट बेल्ट लगी हुई नहीं है, एक ये हैंड ब्रेक नहीं दिया हो, क्योंकि भाई ट्रैफिक में हम जाते हैं और जब रुकते हैं ना कुछ देर के लिए तो हैंड ब्रेक तो देंगे ना, तो हैंड ब्रेक अगर दिया हुआ नहीं है, दोनों सीटों के जो सीट बेल्ट है वो लगे हुए नहीं, अगर कोई पैसेंजर सीट खाली है तब तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और इस सीट पे आपके ये जो है सीट बेल्ट लगा हुआ होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें आप ध्यान रखना, वरना ये आपका ऑटो ऑन ऑफ का फीचर काम नहीं करेगा। अब दूसरी बात, दूसरी बात, एक भाई का मैंने <laughs> वीडियो देखा ऑनलाइन, भाई सब अपने कंटेंट के लिए सब करते हैं, पर भाई थोड़ा बहुत जेन्युइन रहा करो, ठीक है। इस गाड़ी के बारे में जो रियर प्रॉब्लम है ना वो मैंने बता दी। एक तो भाई इसकी लॉक प्रॉब्लम, ठीक है, जो आप सब लोगों को सही लगता है और मुझे भी लगता है कि ये थोड़ी सी प्रॉब्लम करती है, परंतु ये जो फीचर दिया है ना भाई, ये ऐसा लॉक, इसके देने का कारण भी भाई मैंने आपको एक वीडियो में बता दिया। अगर वो वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में लिंक दे रहा हूँ, जाकर देख लेना आप। ये भी देने का कारण है, पर ये सच में उस स्पेसिफिकेशन से ज़्यादा ये घाटा लोगों को अब कर रहा है, लोगों को अखर रहा है, ठीक है ना। तो ये भाई मैं प्रॉब्लम मानता हूँ। बाकी जेन्युइन प्रॉब्लम है ना उसके बारे में आप बात करो, कोई दिक्कत नहीं है। परंतु यार आप व्यूज़ के लिए मतलब कुछ भी करने के लिए जैसे तैसे करके मतलब अच्छा सा थंबनेल लगा दिया, ये बुराई है वो बुराई है, और फिर आपने मेरे थंबनेल आप देख लेना भाई, जो मेरे वीडियोस में होगा ना वही मेरे थंबनेल में आपको मिलेगा।
मैं कभी भी अपने चैनल पर रिस्क लेता ही नहीं हूँ। मैं वही बात अपने थंबनेल में लिखूंगा जो मैंने उस वीडियो में बताया हुआ है और वही टाइटल में लिखूंगा जो मैंने वीडियो में बताया हुआ है। अब ऊपर टाइटल लिखते हैं भाई बहुत गंदी है tata punch, समझ रहे हो आप, ताकि आदमी उसको खोले। अब उन्होंने जेन्युइन प्रॉब्लम कुछ भी नहीं बताई है, क्या करते हैं फालतू की प्रॉब्लम बताते हैं। देखो आप, मैं आपको बताता हूँ, इसको हिलाकर बताएंगे कि भाई ये बहुत प्लास्टिक है ना, बहुत ख़राब क्वालिटी का है। मैंने एक वीडियो में और बताया भाई ये प्लास्टिक भाई इतना अच्छा है ना, आप इसको एक बार दबा के बता दो भाई, मेरे शर्त है मेरी, इसको अगर दबा कर बता दो ना आप मुक्का मार के भी तो दबा के बता दो, ये प्लास्टिक ख़राब नहीं होगा ना, ये लचीला है। मेरे पास पहले गाड़ियाँ रही हुई है, मुझे पता है कि डैशबोर्ड का प्लास्टिक कैसे आता है भाई, ऐसे हाथ देते हैं ना तो उंगलियां अंदर जाती है, इस प्रकार का प्लास्टिक आता है यहाँ पर। और टाटा ने यहाँ पर इतनी अच्छी क्वालिटी का प्लास्टिक दे के रखा है इस गाड़ी के अंदर। मैं बाकी किसी गाड़ी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मेरी गाड़ी की बात कर रहा हूँ। इसलिए अब ये मत बोल देना कि मैं प्रमोट कर रहा हूँ, मैं मेरी गाड़ी की बात कर रहा हूँ कि भाई जो लोग झूठ बोलते हैं ना कि यहाँ का जो प्लास्टिक है वो ख़राब है और प्लास्टिक टाटा ने ख़राब क्वालिटी का दे के रखा है, कोई भी ख़राब क्वालिटी का प्लास्टिक नहीं है इस गाड़ी में, ठीक है ना, बहुत अच्छा प्लास्टिक दे के रखा है। तो ये Faaltu Ki बातें मत किया करो, ठीक है ना। एक जेन्युइन प्रॉब्लम है जो मैं बता देता हूँ भाई, जो मेरे को फील हो रही है, ये, ये जो हम्प है ना, यहाँ से थोड़ा सा उठा हुआ उभार, ये तकलीफ़ देता है जब हम गाड़ी चलाते हैं। ये बार बार यहाँ टच होता है पैर के, और इसके बारे में टाटा को सच में कुछ करना चाहिए। ये जेन्युइन प्रॉब्लम है इस गाड़ी की। एक तो ये लॉक प्रॉब्लम और दूसरा भाई ये, ये जगह क्या होती है, जब भी हम क्लच लगाते हैं ना उसके बाद रिलीज़ करते हैं, ये देखिए ये भाई टच होता है यहाँ पर, तो ये प्रॉब्लम करती है भाई। जैसे ही क्लच छोड़ा ये बीच में आएगा। मान लो मैं इसको आगे भी करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ टच होगा, ये देखिए ये पैर मेरा यहाँ टच हो रहा है। अब ये जो जगह है ना भाई, ये बहुत कम दे के रखी है, और जो लोग हैवी मतलब लंबे और भारी पैरों वाले हैं ना, जिनके पैर मजबूत हैं और बड़े बड़े लंबे, मेरे तो पतले हैं, अब यहाँ उनके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली भाई, उनको ये गाड़ी चलाने में दिक्कत होगी पहले पहले स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग में अखरेगा, बाद में भाई जब आपका ये घुटना मजबूत हो जाएगा ना, इस गाड़ी के लिए आपको अपना घुटना मजबूत करना पड़ेगा भाई। <laughs> तो ये जब मजबूत हो जाएगा तब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर स्टार्टिंग में आपको भाई प्रॉब्लम होगी। बार बार इस प्लास्टिक के ऊपर आपका ये घुटना टच होगा या यहाँ की ये जगह टच होगी, आपको इरिटेट करेगी ये जगह। तो इसके बारे में सच में टाटा को कुछ करना चाहिए, ये जेन्युइन प्रॉब्लम है भाई। इस प्रकार की प्रॉब्लम इस गाड़ी के बारे में बताओ आप। अब भाई बात करते हैं एक और चीज़ के बारे में जो लगातार नेगेटिव वे में बताई जाती है, और वो है भाई इसकी प्लास्टिक की क्लैडिंग। लोग कहते हैं कि भाई इसकी प्लास्टिक की जो क्लैडिंग है ना वो बहुत ज़्यादा दे के रखी है, ये देखिए कि इतनी ख़राब लगती है। अब मैं आपको वो भी बता देता हूँ क्या होता है कि भाई सबसे ज़्यादा जो स्क्रैच लगते हैं ना इंडियन रोड्स पर, वो इस जगह पर ही लगते हैं, उनको पता है।
तो ये भी भाई कुछ सोच समझ कर किया है उन्होंने, तो ये भी क्लैडिंग फालतू नहीं दे के रखी है। इसका भी एक कारण है कि यहाँ तक धूल मिट्टी भी उड़ती है, ये बॉडी जो होती है वो ख़राब ना हो, इसलिए ये क्लैडिंग दे के रखी है। तो भाई लोगों, इस कार के बारे में या किसी भी कार के बारे में आपकी क्वेरी है, उसके कमेंट के लिए आपको बिल्कुल भी मना ही नहीं है भाई, खूब कमेंट्स करो। मैं तो खुद चाहता हूँ मेरे वीडियोस पर आप कमेंट्स करो, पर जानबूझकर हम मेरे जो सब्सक्राइबर हैं उनके कमेंट्स पर जाकर हर वीडियो पर जो कमेंट्स आए हुए हैं ना, वहाँ पर जाकर कहना टाटा की गाड़ी ख़राब आती है, टाटा की गाड़ी मत खरीदना, ये मत करना, वो मत करना। भाई किसी भी कार के बारे में, टाटा की गाड़ी नहीं, सभी कार्स के बारे में मैं कह रहा हूँ, आप मत किया करो, ठीक है ना। मुझे मालूम है आप किस लिए कर रहे हो, इसलिए आज के बाद भाई ध्यान रखना, ऐसे कमेंट ना करें। आपकी गाड़ी के बारे में कोई क्वेरी है ना, आप करें बात, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुझसे मैं कुछ सवाल पूछना है आप पूछे, मैं हर कमेंट का जवाब दूंगा, परंतु आगे से भाई ध्यान रखना, ऐसी कुछ भी बात ना हो कमेंट में। तो चलिए भाई, इतनी सी बात आपसे बतानी थी। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक भाई चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। और मेरा व्लॉग वाला चैनल अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो भाई अभी का भी जाओ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए भाई जय श्री राम।